तो जैसा कि आप देख पार होंगे मेरे साम है इंस्टा 360 X3 तो ये एक 360 डिगरी एक्षन कामरा है इसको आप एक्षन कामरा की तरह भी उसके पर सकते हैं इसका लेटेस्ट वर्जिन है जिसको आज हम करने वाले अन्बॉक्स यह आपको थोड़ा डिफरेंट बॉक्स इसलिए लग रहा हुगा क्योंकि मैंने इसका जो यह एडिशन है यह मैंने मंगाया है दिखिए मोटर साइकल किट है इसमें कुछ अड़िशनल अटेचमेंट यह इसकी जो मैजिकल स्टिक आती है वह इसमें आती है उसके लावह और भी अटेचमेंट ना है तो मैं बिना टाइम वेस की आपको दिखाता है इसके इंदर क्या-क्या आता है तो अब विदावर टेनी फर्दर है ना वो है यह इसके अंदर आता है इंस्टा 360 X3 कामरा चार्जिंग केबल आती है प्रोटेक्टिव पाउच आता है जो इसके दोनों लेंस को कवर करके रखता है उसके लावा इसमें आता है लेंस क्लॉथ यानि कि लेंस को जो क्लीन करने के लिए रहता है 64 GB का मेमरी कार्ड आता है इसमें हेलमेट माउंट आता है टेल माउंट आता है कॉक्पिट माउंट आता है और इसके साथ साथ हैवी डूटी क्लॉ माउंट आता है और इसके साथ साथ इसमें यह मैजिकल सेल्फी स्टिक भी आता है इसको मन बॉक्स करते है तो पहले यह एक प्रोटेक्टिव पाउच में बोला था वह एक्चली पूरा पाउच है जिसके अंदर आप क्यामरा लख सकते हैं लेकिन यह लेंस कैप है यह सिर्फ स्पेसिफिकली लेंस को प्रोटेक करने के लिए यह लेंस कैप आता है तो अब देखते हैं पैकेट को खोल कर कि और क्या-क्या है इसमें तो मैं बोलूँगा कि बहुत ही प्रीमियम क्वालेटी के मेटीरियल से बनाया हुआ है यह इसके अलाबा इसमें आते हैं अलग-अलग आपके माउंट्स जो कि आपको आप यूज कर सकते हैं बाइक बाइकिंग के दॉरान वह इसमें जो बहुत ही इंटरस्टिंग माउंट व या फिर आपकी grab rails होती है तो उन पर आप इसको attach कर सकते हैं और इस पर आप वो stick add करके invisible stick या अलग और दूसरे attachment add करके use कर सकते हैं बहुत ही useful यह attachment है इसके साथ साथ यहाँ पर अलग-अलग तरीके की mounts हैं और आपको use कर सकते हैं एक और interesting एक और interesting चीज में दिखाता हूँ आपको यह जो आप देख रहे ना यह pure metal की mount है जो की helmet के ऊपर लगती है तो helmet के ऊपर आप इसको लगा सकते हैं similarly इसके साथ आते हैं यह 3M के stickers जिसे आप इन mount को अपने helmet पर या bike के किसी भी surface पर आप उसको चिपका सकते हैं बहुत ही fine quality का यह material इन्होंने यहाँ पर इस box में दिया है आपको बहुत ही useful है अगर आप इसको separately खरीटते हैं तो मुझे ऐसा लगता ही कि यह kit आपको अगर separately बनाने हो अगर आपने अलग से camera खरीब लिया है और आपको अलग से kit बनानी है तो वो थोड़ा expensive रहेगा यहाँ पर थोड़ी economy मुझे लगी उसके लावा यह आता है आपका memory card 64 GB यह भी 360 की तरफ से ही है इस kit में आता है और इसके लावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक box है इस box के अंदर आपन देखते हैं क्या क्या है इस box के अंदर भी देखे जो अपने क्लैंप है उसके यह स्क्रूज दिये हुए हैं सिमिलरली यहाँ पर भी यह स्क्रूड्राइवर जैसा मुझे फूश लगता है जो आप यूज कर सकते हैं क्लैंप को लगाने के लिए और इसके साथ आती है चार्जिंग केबल यह है यूजबी टू सी टाइप यह है आपका इस तरीके से आप इसमिशaltet कैमरा है इस तरीके से STEP-IN हो जाता है थोड्यासा एफर्ट लगता है बैल अच्छा है मैं तो इस टाइट्लि आपका यह यह क्यामरा इसके अंदर फिटだऊ녹 じंगा थे स्क्राइथ और किसी भी तरीके के शॉक से आपका क्यामिए लेंज की प्रोडेक्शन के लिए दिया जाता है उसको प्राइच से या किसी भी इंपाक्ट से प्रोडेक्ट करने के लिए इसके प्रड़ करेगा कि इसका जो फिनिश है यह काफी सौर्डफ कुषिणी टाइपस है तो डस बहुत एक करेगा जो कि आप देख दी सकते हैं मैं इसके लावा जो दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट इसके साथ अटेच्मेंट आता है वो है यह इसकी डाइमेंशन की बात करूं इसकी लेंथ की बात करूं तो यह कुछ 70 सेंटीमीटर्स जितनी लंबी हो जाती है तो यह इस तरीके से कुछ लंबी हो जाती है इसको आप यहाँ पर जो क्यामरा है उससे अटेच करते हैं और यहाँ पर आपका जो यह माउंट है वो माउंट पर आप इसको अटेच कर सकते हैं तो यह थी आल अन्बॉक्सिंग फ़र इस्टा 360 X3 मोटर साइकल किट एक बार हम क्यामरा को स्विच आउन करके देखते हैं कि हाव इट लुक्स इसमें जो मेजर अपग्रेड है न वह अगर आप देखेंगे तो इसकी जो यह टच स्क्रीन है यह इसका मेजर अपग्रेड है पहले इसमें जो पुराने वर्जन पर उसमें गोल एक टच स्क्रीन आदा था जबकि इस बार इसमें काफी बड़ी एक टच स्क्रीन दिया है बहुत ही ब्यूटिफुल लुक है तो इसका एक फुल रिवी लेकर आएंगे लेटर स्टेजिस पर अभी थोड़ा हैंड्स ओन करना बाकी है तो जल्दी ही मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ तिल द झाल